omshanti. आज 19 जनवरी की शिवरतन में आप सबका स्वागत है। हमारे जो बोल होते हैं, उसकी जो वैल्यू होती है, उसको जान करके ही हम महान आत्मा बन सकते हैं। तो आज परमात्मा पिता इस चीज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा जोर डाल रहे हैं। शिव बाबा कहते हैं, अपने बोल की वैल्यू को समझ, उसकी एकनामी करने वाले महान आत्मा भवा। जिसे महान आत्माओं को कहते हैं सतवचन महाराज। जो महान आत्मा आती हैं, वो जो कुछ कहते हैं उस लोग कहते हैं सतवचन महाराज। तो आपके बोल सदा सतवचन अर्थात कोई ना कोई प्राप्ति कराने वाले वचन हों कि हम आत्माओं को कुछ ना कुछ प्राप्ति कराएं। ब्राह्मणों के मुख से कभी किसी को श्रापित करने वाले बोल नहीं निकलने चाहिए। किसी ने कुछ किया, बुरा किया और हमें या तो गाली या तो फिर अपशब्द या तो फिर श्राप देना, मतलब कि इसका ऐसा बिगड़ जाए, उसका ये काम बिगड़ जाए, उसका वो ख़त्म हो जाए, उसका परिवार में ये हो जाए या उसके धन में ये हो जाए, उसकी सेहत को ये हो जाए, ये बिल्कुल भी नहीं निकलने चाहिए। ये ब्राह्मणों के बोल नहीं हो सकते। ब्राह्मण तो दुआएं, शुभकामनाएं, चाहे जितना बुरा करो लेकिन फिर भी दिल से दुआएं, शुभकामनाएं ही देंगे। तो ब्राह्मणों के मुख से कभी किसी के को श्रापित करने वाले बोल नहीं निकलने चाहिए। इसलिए युक्ति युक्त बोलो और काम का बोलो, जो काम की बात है उसी को बोलो और युक्ति युक्त बोलो, सोच समझ करके बोलो। बोल की वैल्यू को समझो। जो हम कहते हैं, जो हम बातचीत करते हैं, उसकी जो वैल्यू है उसको समझना बहुत ज़रूरी है। शुभ शब्द सुख देने वाले शब्द बोलो। तो शुभ जो शब्द होते हैं हमारे, जो कि शुभ होते हैं, वो शब्द जो होते हैं वो सुख देने वाले होते हैं। तो सुख देने वाले बोलो बोलो। हंसी मजाक के बोल नहीं बोलो। कभी कभी हम कुछ ऐसी बातें कह देते हैं हंसी मजाक में जो कि किसी को पसंद नहीं आती हैं, जो कि किसी को चुभ जाती हैं, जो कि किसी के जीवन में कुछ हो रहा होता है और इसके बारे में अगर आप पॉइंट आउट करते हो या किसी की कोई कमज़ोरी जिस कारण से वो पीड़ा में हो, उसी को अगर आप पॉइंट आउट कर देते हो तो वो आपको उस समय हंसी मजाक लगता है, लेकिन वो हंसी मजाक के बोल नहीं होते हैं, वो किसी और के लिए वो चुभने वाले बोल होते हैं। तो शुभ शब्द सुख देने वाले शब्द बोलो, हो जाएगा, कोई बात नहीं है, बहुत बड़ी बात नहीं है, सब ठीक हो जाएगा। आपके अंदर बहुत शक्ति है, आप कर सकते हो इन सारी बातों को। पहले भी पार किया आपने, आप समझदार हो, आप स्मार्ट हो। शुभ शब्द सुख देने वाले शब्द बोलो, हंसी मजाक की बोल नहीं बोलो। बोल की एकॉनामी करो तो महान आत्मा बन जाएंगे। जो बोल है हमारे उसकी एकनामी करो तो महान आत्मा बन जाएंगे। एकनामी मतलब कि एक परमात्मा के नाम को याद करके फिर हम बोल बोलें। दूसरी इसका अर्थ होता है कि हम एकॉनमी करें मतलब अपने शब्दों को सोच समझ करके, नाप तोल करके बोलें। तभी कहते हैं ना, नाप तोल के बोल। तो नाप तोल करके बोलें कि इसका असर क्या होगा किसी के प्रति, अगर हम कहते हैं तो। क्योंकि आज विश्व में आत्माएँ बोल बहुत सारी बोलती हैं। कोई अगर सेल्समैन आपके पास में आए तो बहुत कुछ बोलेगा। आप चुपचाप सुन रहे हो, चुपचाप सुन रहे हो, चुपचाप सुन रहे हो और फिर जा कर के आप उसका आंसर दोगे। तो ये सब कुछ हम सीखते हैं brahmakumaris में। उसके लिए मन बहुत क्लीन और क्लियर होना चाहिए, जो कि योग से, meditation से होता है। नहीं तो आप बिना सोचे समझे अगर कुछ बोलो, किसी को कुछ ठेस लग जाए तो काम और बिगड़ सकता है। तो इसलिए नाप तोल के बोल, ये सब कुछ आप brahmakumaris में सीख सकते हैं। omshanti.